हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो सेशन में हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं NIT Jalandhar के एमएससी प्रोग्राम, एमटेक प्रोग्राम और MBA प्रोग्राम की फिजिकल रिपोर्टिंग को लेकर, उसकी वेबसाइट पे होने वाली ऑनलाइन रिपोर्टिंग, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन को लेकर। स्टूडेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे थे कि सर हमें कब कैसे क्या करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट हमें ऑनलाइन सबमिट करने होंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट हमें फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए तैयार करने होंगे, क्या क्या एफिडेविट हमें बनाने होंगे। तो इन तमाम सवालों पे हम पूरा डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, सबसे पहले तो आपको इंपॉर्टेंट डेट है उनको आपको ध्यान रखना होगा। तो आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग और फिजिकल रिपोर्टिंग, ऑनलाइन और फिजिकल रिपोर्टिंग का जो टाइम ड्यूरेशन है वो सेम है। 8 अगस्त से लेकर आप 18 अगस्त तक कभी भी कर सकते हैं, यानी एट टू एटीन अगस्त तक आप कभी भी कर सकते हैं, काफ़ी टाइम है आपके पास। लेकिन ध्यान रखना, ऑनलाइन रिपोर्टिंग आप कभी भी कर सकते हैं, जो आपको ये टाइम ड्यूरेशन दे रखी है इसके अंदर कभी भी कर सकते हैं। लेकिन आपका जो फिजिकल रिपोर्टिंग है, फिजिकल रिपोर्टिंग है वो केवल वर्किंग डे में ही होगा। तो स्टूडेंट्स, फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए छुट्टी वाले दिनों को आप अवॉइड कीजिए और फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए जो टाइम है वो आपका 11 बजे से और दोपहर 3 बजे तक रहेगा। आप इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर कभी भी आप अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा सकते हैं इस डेट के अंदर। इसके साथ आपको ये भी ध्यान रखना है, फिजिकल रिपोर्टिंग करने से पहले, फिजिकल रिपोर्टिंग करने से पहले आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग कंप्लीट करके जाना है। स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे थे कि सर हमें फीस कैसे पे करना है, बाकी जो फीस रह गया इंस्टीट्यूट का वो कैसे पे करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट हमें अरेंज करने हैं, उसका भी हम वीडियो में चर्चा करेंगे। वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर वॉच करना। अगर आपने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ अभी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, क्योंकि फिजिकल रिपोर्टिंग से पहले आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो स्टूडेंट, जैसे आप NIT Jalandhar की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल। वहाँ पर आपको एक बॉटम मिलेगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल, जो अभी एक्टिव नहीं हुआ है, कल एक्टिव हो जाएगा, यानी 8 अगस्त से 18 अगस्त तक वो अवेलेबल रहेगा, एक्टिव रहेगा। तब आप उस टाइम ड्यूरेशन के अंदर ऑनलाइन रिपोर्टिंग कर सकते हैं। तो ऑनलाइन रिपोर्टिंग में पहले तो आपको क्या करना होगा, कुछ अपनी पर्सनल डिटेल सबमिट करनी होगी, कुछ आपकी एकेडमिक डिटेल आपको सबमिट करनी होगी, साथ में आपका जो फोटोग्राफ है, आपका फोटो वो अपलोड करना होगा, जो निर्धारित फॉर्मेट में आपका होना चाहिए, जो स्क्रीन पे आपको दे रखा है अंडर हंड्रेड के बी में जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। इसके साथ ही आपका जो तीसरा स्टेप है, तीसरा स्टेप जो है आपका थर्ड स्टेप, इसमें आपको क्या करने होंगे, डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। अब बात करते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे। तो स्टूडेंट्स, अनेक्सर ए में जो डॉक्यूमेंट आपको दे रखे हैं वे सभी डॉक्यूमेंट आपको एक ही पीडीएफ में मर्ज करके अपलोड करने होंगे, यानी सारे जितने भी डॉक्यूमेंट है उनको एक पीडीएफ में मर्ज करके आपको अपलोड करने हैं। लेकिन जो पीडीएफ का साइज है ना, जो पीडीएफ का साइज़ है वो 4 एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। पीडीएफ का साइज़ जो है 4 एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट है जो कुछ स्टूडेंट के लिए नेसेसरी नहीं है, तो वो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड नहीं करने हैं। जैसे जनरल वाले स्टूडेंट को कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करना होता है। अगर किसी स्टूडेंट का ग्रेजुएशन के बाद में, किसी स्टूडेंट का ग्रेजुएशन के बाद में अगर कोई गैप नहीं है तो उसको गैप सर्टिफिकेट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। जो अभी इसी बार 2022 में पास आउट हो रहे हैं तो उनको गैप सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। यानी जो डॉक्यूमेंट आपके लिए रिक्वायर है वही डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं।
फालतू में आपको परेशान नहीं होना है। जैसे ही आपके डॉक्यूमेंट सबमिट होंगे, जैसे ही आपके डॉक्यूमेंट सबमिट होंगे तो स्टूडेंट्स आपको क्या करना होगा, आपके पास ऑप्शन आ जाएगा शायद ऑनलाइन रिपोर्टिंग के टाइम ही जो बाकी आपका फीस रह गया है ना, बाकी जो आपका फीस रह गया है उसका ऑप्शन आ जाएगा। जैसे नया फीस स्ट्रक्चर भी आ गया जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। तो एमएससी वाले स्टूडेंट को हॉस्टल तो अलॉट कर नहीं रहे हैं। अगर आपको फिर भी लगता है तो आप इसकी जो हेल्पलाइन नंबर है उन पर आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हालांकि उन्होंने काफ़ी टाइम पहले ही कह रखा है कि हम एमएससी पीजी वाले स्टूडेंट को जो है हॉस्टल अलॉट नहीं करें। हालांकि काफ़ी टाइम से एमएससी वाले स्टूडेंट को हॉस्टल अलॉट नहीं करें, आपको कैंपस के बाहर ही रहना होगा। हालांकि आप इसके बाद भी आप रिक्वेस्ट आप उससे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं हॉस्टल अलॉटमेंट के रिगार्डिंग। तो जो स्टूडेंट हॉस्टल में नहीं रहते हैं उनको बोलते हैं डे स्कॉलर। जो स्टूडेंट हॉस्टल में नहीं रहते हैं उनको डे स्कॉलर बोलते हैं। तो आपको जो है फीस है वो आपका डे स्कॉलर के अकॉर्डिंग कंसिडर की जाएगी। तो स्टूडेंट्स एक बात सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो आप ध्यान रखना, आपके डॉक्यूमेंट सबमिट होने के बाद, आपके डॉक्यूमेंट सबमिट होने के बाद में स्टूडेंट्स फाइनल सबमिशन होने के बाद में आपको क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म का प्रिंट आउट लेना है। जब आपका NIT Jalandhar की ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन का जो फाइनल सबमिट हो जाएगा, फाइनल सबमिशन हो जाएगा, तो उसके बाद में स्टूडेंट्स आपको एक प्रोविजनल एडमिशन लेटर मिलेगा। क्या मिलेगा आपको? एक प्रोविजनल एडमिशन लेटर मिलेगा, साथ ही मतलब वो एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलेगा। इसकी वेबसाइट से क्या मिलेगा, रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलेगा। तो उस रजिस्ट्रेशन फॉर्म का आपको क्या कर लेना है, प्रिंट ले लेना है। मतलब प्रोविजनल एडमिशन फॉर्म की तरह होता है वो। तो जैसा कि आपने सीसीएम की वेबसाइट पे भी जो रेगुलर वाले स्टूडेंट हैं, रेगुलर राउंड वाले स्टूडेंट हैं, उन्होंने प्रोविजनल एडमिशन लेटर डाउनलोड किया होगा। हालांकि स्पेशल राउंड में जिनको जालंधर मिला है उनका तो लेट आएगा। तो स्टूडेंट्स इसके साथ ही आपका जो है फाइनल सबमिशन होने के बाद, आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रिंट करने के बाद में आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का काम आपका कंप्लीट हो जाएगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का आपका काम जो है कंप्लीट हो जाएगा। उस ऑनलाइन जो हमने डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया है, उसका प्रिंट आउट आपको फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम आपको साथ ले जाना है। इसके साथ स्टूडेंट जो अनेक्सर ए में जो डॉक्यूमेंट है, जो डॉक्यूमेंट आपके लिए रिक्वायर है, उन सभी डॉक्यूमेंट का आपको क्या बनाना है, एक फोटोकॉपी का सेट बनाना है। उस सेट पे आपको क्या करना है, आपको अपने खुद से आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है, खुद के आपको साइन करने हैं। जैसे आपका टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, ग्रेजुएशन के मार्कशीट, सभी डॉक्यूमेंट पे आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है। उसके बाद में एक सेट बनाना है, एक सही ऑर्डर में आपको सेट बनाना है। उसको आपको क्या करना होगा, आप जब फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको सबमिट करना होगा। और साथ में ध्यान रखना, साथ में स्टूडेंट्स आप ध्यान रखना, फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है ना वो भी साथ ले जाने। ऐसा नहीं कि आप देखेंगे कि हमने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तो वेबसाइट पे अपलोड कर ही दिए तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को कैंपस में कौन ले जाएगा। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी आपको साथ ले जाने होंगे, ये आपको ध्यान रखना स्टूडेंट्स से। और फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए आपको कहाँ जाना है वो तो पता ही, आईटी पार्क बिल्डिंग में आपको जाना है, कैंपस में आपको पता चल जाएगा, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। इसके साथ स्टूडेंट्स आपको एडवाइस दी जाती है कि NIT Jalandhar का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको आप रेगुलरली विजिट करते रहिए। अगर कोई भी आगे का अपडेट आएगा तो आपको वहीं से पता चलेगा, आपको कोई पर्सनली कॉल या ईमेल नहीं आएगा। जैसा कि आप जानते हैं पहले भी जो फिजिकल रिपोर्टिंग का डेट था वो अलग था, अभी ये चेंज हो गया है। अगर इसीलिए हमने पहले वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि इसकी चेंज होने की संभावना थी। अगर हम वीडियो बना देते पहले तो बहुत सारे स्टूडेंट कन्फ्यूज हो जाते, टिकट वगैरह बना लेते, काफ़ी नुकसान हो जाता। और आपका जो क्लासें हैं, आपका जो क्लासेस है वो ट्वेंटी टू से स्टार्ट होने वाला है, ट्वेंटी टू अगस्त से आपका क्लास से स्टार्ट होने वाला है MSc M.Tech दोनों के लिए। अगर आप और भी कोई जानकारी लेना चाहते हैं, कोई डाउट आता है ऑनलाइन रिपोर्टिंग में या फिजिकल रिपोर्टिंग को लेकर कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स आपको NIT Jalandhar ने हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं, आप उनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स हम बात करते हैं फाइनली डॉक्यूमेंट्स को लेकर। फाइनली हम डॉक्यूमेंट्स को लेकर तो स्टूडेंट्स ए नंबर पे आप देख पा रहे हैं कि प्रोविजनल एडमिशन लेटर आपको सी सी एम की वेबसाइट पे डाउनलोड करना है। तो स्टूडेंट्स प्रोविजनल एडमिशन लेटर मैंने आपको पहले बताया कि प्रोविजनल एडमिशन लेटर जनरेट होता है। जैसे रेगुलर राउंड वाले स्टूडेंट है, जिन स्टूडेंट को रेगुलर राउंड में जालंधर मिल चुकी है उनको तो पहले ही प्रोविजनल एडमिशन लेटर मिल चुका है, लेकिन जो स्पेशल राउंड में जिनको NIT Jalandhar मिला उनका अभी प्रोविजनल एडमिशन लेटर आया नहीं है। प्रोविजनल एडमिशन लेटर आया नहीं है, वो कल तक आ जाएगा, तो आप डाउनलोड कर लेना। इसके साथ स्टूडेंट्स आपका जो गेट का स्कोर है या जेम का या केट का, जीमेट का या मेट का स्कोर है, तो वो स्कोर कार्ड आपको वहाँ अपलोड करना होगा और फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए भी आपको साथ ले जाना होगा। इसके साथ ही original photo ID proof as per government of India norms, तो आपको यहाँ पर जो सी नंबर का ऑप्शन है वहाँ पर आपको जो है आधार कार्ड या वोटर आईडी आपको अपलोड करना है। Original class tenth marksheet, birth certificate नहीं है, अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जो है बर्थ सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप टेंथ का मार्कशीट या सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं जिस पर आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन हो। अगर आप बर्थ सर्टिफिकेट अपलोड करें तो ध्यान रखना आपका बर्थ सर्टिफिकेट या तो हिंदी इंग्लिश में होना चाहिए, आपका रीजनल लैंग्वेज में नहीं होना चाहिए। ई नंबर पे आप देख पा रहे होंगे ट्वेल्थ का मार्कशीट आपको अपलोड करना है और ऐप में आपको क्या करना है, ग्रेजुएशन के मार्कशीट करने हैं, ग्रेजुएशन के मार्कशीट आपको अपलोड करने हैं। अगर आपका फाइनल कंप्लीट नहीं हुआ तो जितने मार्कशीट आपके पास अवेलेबल है वो आप अपलोड कर देना। इसके साथ ही जो एच नंबर पे आप देख पा रहे हैं ओरिजिनल कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट है, जिन स्टूडेंट का रिजल्ट अवेटेड है, जिन स्टूडेंट का फाइनल का रिजल्ट अभी आया नहीं है किसी भी वजह से, तो उन सभी स्टूडेंट को कॉलेज से कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट बनाना होता है। हालांकि आपने ऑलरेडी बना लिया होगा, जो सी सी एम एन का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था उसमें भी ज़रूरत होती थी, तो वहाँ वो जो आपने बना रखा है ना पहले वाला, जो कॉलेज से आपने कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट बनाया था, वही आपको अपलोड करना है ऑनलाइन रिपोर्टिंग में और फिजिकल रिपोर्टिंग में भी आपको साथ लेके जाना होगा ओरिजिनल। और ध्यान रखना जो भी स्टूडेंट, जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में जिनका रिजल्ट अभी तक आया नहीं है, जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में है जिन स्टूडेंट का अभी तक रिजल्ट आया नहीं है, उनको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, उनको प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, उनको माइग्रेशन की ज़रूरत नहीं है। ध्यान रखना जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में है या फिर उनका रिजल्ट अभी आया नहीं है, जिन स्टूडेंट ने कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट बना रखा है, जिन स्टूडेंट ने कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट बना रखा है, उन स्टूडेंट को माइग्रेशन की, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट की या प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट की कोई ज़रूरत नहीं है। कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट तीनों के लिए आपका एक्सेप्टेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको ये डॉक्यूमेंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। और जिन स्टूडेंट का ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है तो उनको क्या बनाना होगा, उनको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लेना होगा, माइग्रेशन लेना होगा, प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट उनको लेना होगा। इसके साथ ही जो स्टूडेंट रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एस सी एस टी से या ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी से, तो उनको जो है निर्धारित फॉर्मेट में आपको अपना ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी सर्टिफिकेट आपको सबमिट करना होगा।
ऑनलाइन और फिजिकल रिपोर्टिंग में। और इसके साथ ही आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनाना है, जो अनेक्सर जी में आपको सबसे लास्ट में दे रखा है। मेडिकल सर्टिफिकेट आप कहीं से भी बना सकते हैं, किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट हॉस्पिटल से बना सकते हैं, लेकिन आपका जो डॉक्टर है वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो आपका जो मेडिकल सर्टिफिकेट है उसमें ध्यान रखना, डॉक्टर का रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, उसका सिग्नेचर होना चाहिए और उसका सील होना चाहिए, जिसको हम मोहर बोलते हैं, कई स्टूडेंट उसको स्टम्प बोलते हैं, वो होना चाहिए। जैसा कि सैंपल आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर। और late submission undertaking form if applicable, अगर कोई स्टूडेंट मान लो कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है लेकिन उसके पास अभी करंट टाइम में माइग्रेशन नहीं है या फिर डिग्री सर्टिफिकेट नहीं है या फिर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट नहीं है कोई, या फिर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में उन स्टूडेंट को लेट सबमिशन अंडरटेकिंग फॉर्म आपको सबमिट करना होगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना होगा। अभी इसका फॉर्मेट दे नहीं रखा है, आपको हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट कर लेना है, या तो सी सी एम एन का लगा देना है जो सी सी एम एन के सर्टिफिकेट वाले ऑप्शन में सबसे लास्ट में दे रखा है, या आप हो सकता है आपको जलंधर अलग से प्रोवाइड करवा दे। इसके बाद बात करते हैं स्टूडेंट पी नंबर पॉइंट को लेकर। इस वाले पॉइंट को लेकर स्टूडेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि सर कौन कौन से डॉक्यूमेंट हमें एफिडेविट स्टाम्प पेपर पे बनाने हैं, कौन सा डॉक्यूमेंट हमें जो है नॉर्मल पेज पे बनाना है। तो इस पर आप अच्छे से आप क्लियरली आप इसको समझ लें। देखो स्टूडेंट इसमें क्लियरली बोला हुआ है कि जो आपका अनेक्सर डी, अनेक्सर डी और ई है वो सभी स्टूडेंट को सबमिट करना है, वो सभी स्टूडेंट को सबमिट करना है। अब एफिडेविट किसका बनाना है, किसको स्टाम्प पेपर पे बनाना है, यानी स्टाम्प पेपर पे बनाना ही एफिडेविट बोलते हैं, स्टाम्प पेपर पे बनाना ही एफिडेविट होता है। एफिडेविट बनाना और स्टाम्प पेपर पे टाइप करवाना वो अलग अलग चीज़ नहीं है। आप अब स्टाम्प पेपर पे किसको बनाना है वो आप ध्यान से सुने। आपका जो अनेक्सर एफ है, आपका अनेक्सर एफ और डी को किसको बनाना है स्टाम्प पेपर पे, अनेक्सर डी और एफ को, अनेक्सर डी और एफ को आपको स्टाम्प पेपर पे बनाना है। अनेक्सर डी और एफ को स्टाम्प पेपर पे बनाना है। स्टाम्प पेपर दस रुपये का चलेगा, बीस का, पचास का, सौ का, कितने का भी होगा वो चलेगा स्टूडेंट्स, ध्यान रखना। तो डी और एफ आपका स्टाम्प पेपर पे बनेगा, एफिडेविट पे बनेगा। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि सर हमें ई भी बनाना है क्या, ई आपका नॉर्मल पेज पे ही रखना है। ई वाला क्या रखना है आपको, नॉर्मल पेज पर ही रखना है आपको, ये आप ध्यान रखना। ई वाला आपको नॉर्मल पेज पर ही रखना है। इसके साथ ही फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि सर हमें ये एंटी रैगिंग का ऑनलाइन सबमिट करना है क्या, ये एंटी रैगिंग वाला क्या हमें ऑनलाइन सबमिट करना है। तो फ्रेंड्स अगर या तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप ई का जो सर्टिफिकेट दे रखा है ना आपको अनेक्सर ई, या तो इसको आप जो है प्रिंट निकाल के इसको फिलअप कर देना। अगर आप चाहें तो इसको ऑनलाइन भी आप जो है सबमिट करके इसका प्रिंट ले सकते हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स ये अनेक्सर आपको जो है ओबीसी अंडरटेकिंग वाला है, ये आपको सबमिट करना है, ये आपको सबमिट करना है कि ये केवल ओबीसी वाले स्टूडेंट को सबमिट करना होता है, ये नॉर्मल पेज पे आपको रखना है। इसके साथ ही एफिडेविट बाई पेरेंट्स गार्जियन, ये वाला जो डी वाला है ना, ये आपको ये डी वाला देख रहे हैं, इस वाले को क्या करना होगा, इस वाले को स्टाम्प पेपर पे बनाना होगा। ये वाला ई स्टूडेंट का जो होता है उसको नॉर्मल पेज पे रखना है, ये वाला है ना, ये नॉर्मल पेज पे रखना है। और ये स्टूडेंट्स आपका जो है अंडरटेकिंग फॉर गैप सर्टिफिकेट, तो ये गैप सर्टिफिकेट है ये आपको किस पे बनाना होगा, ये भी आपको स्टाम्प पेपर पे बनाना होगा। और ये अंत में स्टूडेंट्स आपका आ गया मेडिकल सर्टिफिकेट, जो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल या प्राइवेट हॉस्पिटल से आपको बनाना है, लेकिन जो डॉक्टर है वो रजिस्टर्ड होने चाहिए। तो आई होप कि स्टूडेंट्स ये इन्फॉर्मेशन आपको बेहद पसंद आई होगी। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें।